वालेकुम स्टूडेंट्स, कल जो हमारा टॉपिक था वो मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में था। आज जो हमने स्टडी करना है वो मेंडल लॉ ऑफ सेग्रीगेशंस, ठीक है। Open your books page 98। अब मेंडल ने दो लॉ पेश किए थे, मेंडल लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। सबसे पहला लॉ जो था वो सेग्रीगेशन, सेग्रीगेशन कहते हैं सेपरेशन होना। Mendel study the inheritance of seed shape first. सबसे पहले उसने मेंडल ने जो देखा वो सीड की शेप के बारे में उसने उसको स्टडी किया और हमने देखा कि सीड की दो तरह की शेप थी पी प्लांट के अंदर, एक रिंकल थी और दूसरी round. For this purpose he cross two plants having one contrasting trait, seed shape, across each which only one trait is studied at a time is called monohybrid cross. वो क्रॉस जिसके अंदर सिर्फ एक ट्रेट को स्टडी किया जाए उसको मोनो कहते हैं, एक को, ठीक है, उसको हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। अब ये था कि पी प्लांट जो था ये इनके अंदर जो हमने पढ़ा था इसके अंदर जो पॉलिनेशन होती है, फर्टिलाइजेशन होती है, वो सेल्फ थी। इसका मतलब था कि अगर वो रोंड था पौधा तो वो रोंड सीड ही पैदा करता था, रिंकल था रिंकल सीड, यानी कि वो अपने जैसे ही वो पौधे जो थे पैदा होते थे और उसके अंदर वही सीड की जो शेप होती थी वही होती थी जो उसके पेरेंट्स के अंदर होती थी। मेंडल ने क्या किया था, उसने क्रॉस फर्टिलाइजेशन की थी जिसकी वजह से उसने क्रॉस करवाया। सबसे पहले उसने सीड की शेप को लिया और एक क्रॉस करवाया किसके अंदर, जिसमें एक ट्रेट को स्टडी किया, monohybrid cross. Mendel cross a true breeder, true breeder <clears throat> round seed plant with the true breeding wrinkle seed plant. उसने क्या किया, राउंड सीड प्लांट को किसके साथ क्रॉस कराया, ट्रू ब्रीडिंग रिंकल सीड के साथ। ट्रू ब्रीडिंग इसलिए कहा था क्योंकि इसके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन हो रही थी, जिसकी वजह से वो राउंड सीड्स वाला जो था वो राउंड सीड ही पैदा करता था, चाहे उस पौधे को कितनी नस्लों तक उगाता और आगे से बीज हासिल करता, वो हमेशा राउंड थे। इसी तरह रिंकल सीड वाले रिंकल ही पैदा करते थे। और उसने true breeding seed plant round seed को किसके साथ करवाया था, रिंकल सीड। और resulting seed of the next generation were round. सारे जितना भी था सीड जो पैदा हुए वो राउंड थे। Mendel declare that trait round seed as a dominant, wrinkle seed as a recessive. Following years Mendel planted these seed, उसने उसी साल उन बीजों को उगाया। Allow new plants to self fertilize, और नए पौधे जो थे उन उनके अंदर सेल्फ फर्टिलाइजेशन ही होने दी। As a result he got seven three two four seed.
Five four seven four round, one eight five zero wrinkle, और जो रेशो थी थ्री राउंड थे और वन रिंकल था, ठीक है। अब उसने the parental generation is denoted as P one generation, offspring of P one generation, F one generation first filial, the cross in the F one generation produce F two generation second filial. अब उसने क्या किया था, <coughs> राउंड ये अपनी जगह पे क्या थे, ट्रू ब्रीडिंग थे, सीड की शेप थी, रिंकल सीड शेप थी, ये अपनी जगह ट्रू ब्रीडर थे। इनके दरमियान क्रॉस करवाया तो राउंड सारे के सारे बीज जो बने वो सारे के सारे राउंड थे, और उसने इसको पी वन का नाम दिया फर्स्ट पेरेंटल जनरेशन। आगे से जो राउंड सीड हासिल हुए उसको नाम F one first filial generation का नाम दिया। अब उसने क्या किया, एफ वन को एफ वन के साथ इसको इस इनके दरमियान में सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाई, और जो एफ टू वाले जो थे, एफ टू जो पैदा हुए, उसने देखा कि उसमें क्या आ रहा था, सेवेंटी फाइव अगर हंड्रेड है तो सेवेंटी फाइव जो थे वो राउंड थे और ट्वेंटी फाइव जो थे वो रिंकल थे, और उनके दरमियान रेशो जो थी थ्री वन रेशो प्रेजेंट थी, ठीक है। लेकिन ये तो उसको फिनोटाइप के लिहाज से देखा, लेकिन अगर हम जीनोटाइप के लिहाज से देखते, राउंड को हमने कहा ट्रेट को जीन्स की अलील जो है वो उसको कंट्रोल करती है। राउंड के लिए capital R capital R, wrinkle के लिए स्मॉल आर स्मॉल आ गया, ठीक है। अब ये जो थी ये क्या थी, पी वन जनरेशन, और जितने भी जितने भी जो थे इसमें गेमर्स जो थे वो आ, उनके पास ये आर वाला जो था आर अलील हासिल हुए, जितने भी गेमर्स थे हंड्रेड परसेंट इसमें आर कैरी किया। इसी तरह से रिंकल जो थे उसके अंदर ये रिसेसिव ट्रेट है, ठीक है, ये डोमिनेट है और ये रिसेसिव ट्रेट है। जितने भी गेमर्स बने वो सारे के सारे उनके पास आर थे। जब इनके दरमियान क्रॉस करवाया तो देखा एफ वन जनरेशन सारी के सारे राउंड, लेकिन जीनोटाइप के लिहाज से यहाँ पे ये डोमिनेट था और ये रिसेसिव अलील है, ठीक है। डोमिनेट उसके ऊपर क्या कर देता है, अपने करेक्टर को शो करता है और रिसेसिव अपने आप को छिपा लेता है, ठीक है। फिर उसने एफ वन जो ये जन हासिल हुई उनके दरमियान करवा क्रॉस करवाया, एफ वन यानी कि ये वाली जो थी capital R small R capital R small R, इनके दरमियान क्रॉस करवाया। इसके अंदर जो गेमर्स बने थे इसके अंदर फिफ्टी परसेंट ऐसे थे जिनके पास कैपिटल आर था, फिफ्टी परसेंट ऐसे थे जिनके पास स्मॉल are था। इसी तरह से इसके पास भी फिफ्टी परसेंट जो गेमर फॉर्मेशन जब हुई तो आर था, फिफ्टी परसेंट के पास स्मॉल are.
और उसके बाद इन गेमर्स को एक साइड पे आपने कर लेना है, इसको पनेट स्क्वायर हम कहते हैं, और इन गेमर्स को एक साइड, ठीक है। कैपिटल आर को इसके साथ दिया तो कैपिटल आर कैपिटल आर आया, इस आर को इसके साथ दिया कैपिटल आर स्मॉल are, इसको इसके साथ दिया कैपिटल आर स्मॉल are, और इसको इसके साथ दिया तो स्मॉल आर स्मॉल आर. यानी कि पहले आपने इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ क्रॉस करवाया, इसके बाद इसको इसके साथ क्रॉस करवाया तो ये आया इसको इसके साथ। तो तीन देखा ने फिनोटाइप के लिहाज से ये राउंड थे, सेवेंटी फाइव परसेंट जो थे वो राउंड थे और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो थे वो क्या थे, रिंकल थे। अगर यहाँ पे देखा जाए ये भी होमोजाइगस है, ये भी होमोजाइगस है और ये क्या है, हेटेरोजाइगस है, ठीक है। स्टूडेंट्स अभी इतना ही रखते हैं, कल इंशाअल्लाह ताला जो है इसकी डिटेल के बारे में थोड़ा सा जो उसकी आगे से डिटेल है उसके डिस्क्रिप्शन बताई हुई है वो उसके बारे में कल अभी स्टडी करेंगे। आपने अभी इसकी जो है इसको यहाँ से यहाँ तक करना है, साथ में इसकी जो है डायग्राम आ जाएंगी, ठीक है। और नेक्स्ट पेज के ऊपर जो इसकी उसने डायग्राम बनाई है उसको करना है, ठीक है। कल इंशाअल्लाह ताला जो इसका रिमेनिंग पार्ट रह गया उसको डिस्कस करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।